जय माता दी दोस्तों, Astrology और Vastu Gyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में ज्योतिष शास्त्र का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की दैनिक दिनचर्या को सफल बनाने के लिए हमारे दैनिक राशिफल के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं mesh rashi वालों का 18 और 19 february 2021 का दैनिक राशिफल कैसे रहेंगे आपके ये आने वाले दो दिन। चलिए जानते हैं। आपकी निजी और व्यवसायिक जिंदगी के बीच एक असंतुलन है, इसे दूर करने का एक ही तरीका है कि आप अपने प्रतिदिन के काम की योजना बनाएं, जो हर दिन की जरूरत के हिसाब से अलग हो। चिंता ना करें, आपके परिजन हाल फिलहाल आपके उनके प्रति कम ध्यान के बावजूद आपके समर्पण को पहचान पाएंगे। आपको अपने भोजन में काफी परिवर्तन करने होंगे। आए अन्य खाने में खूब फल, सब्जियां, दूध और लीन प्रोटीन को शामिल करें, क्योंकि ये सब अच्छी सेहत के लिए बहुत जरूरी है। आए आपको यह अनुभव होगा कि आप जिस तरह का गलत खाना खाते रहे हैं उससे आपकी सेहत प्रभावित हुई है। आए फिर भी खाने में इन बदलावों को लागू करना आपको योजना बनाने से भी कहीं अधिक मुश्किल लगेगा। आए अन्य सफलता की संभावना बढ़ाने के लिए किसी दोस्त को अपनी योजना में शामिल कर लें। आए अपने आप को उदास महसूस न करें, क्योंकि प्रेम की वो मुलाकात उस तरह से नहीं रही जिस तरह से अपने इस बारे में सोचा था। इस रिश्ते को थोड़ा समय दीजिए, शायद आप अपने साथी के दिल को अभी समझ नहीं पाए हैं। आपके साथी का दिल सोने का है। कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं इस बात को साबित करेंगी। हालांकि दोनों तरफ से एक अंतरंग मुठभेड़ की इच्छा दोनों तरफ से जागृत हो सकती है। संतुलन बनाना आज का प्रमुख विषय रहेगा और आप अपनी आय और व्यय के बीच एक संतुलन हासिल करने की कोशिश करेंगे। आप अपनी आय के पूरक के लिए एक दूसरी नौकरी की तलाश शुरू कर सकते हैं और आज आपको एक बहुत अच्छा अवसर मिलने की संभावना है। साथ ही साथ आप अपने व्यय को भी नियंत्रित करने के लिए खर्चों पर लगाम लगाएंगे। आज आप उम्मीदों से भरे रहेंगे। नौकरी, व्यवसाय और पैसे के क्षेत्रों में प्रगति के लिए आपके मन में कई शानदार विचार, सुझाव और विकल्प होंगे जो आपको अपेक्षित सफलता दिला सकते हैं। नौकरी की बात करने के लिए किसी अन्य पर निर्भर रहने के बजाय स्वयं प्रयास करें। हालांकि व्यक्तिगत संबंधों के क्षेत्र में आपकी मनःस्थिति थोड़ी अस्थिर रहेगी। आप न तो अपनी भावनाओं के बारे में कुछ कहने के लिए राजी होंगे और न अपने वर्तमान प्रेम संबंधों के प्रति अपने दृष्टिकोण पर किसी से बात कहने सुनने के लिए तैयार होंगे। आप जानते हैं कि सब कुछ शांत नहीं है, लेकिन आप यथास्थिति में किसी तरह का परिवर्तन भी नहीं चाहते हैं। अगर आपका साथी आपकी ही किसी बात से नाराज है तो उसे मनाने और उसके साथ तालमेल फिर स्थापित करने, या अगर कोई और अन्य विवादास्पद मुद्दा है तो उसे निपटाने के लिए थोड़ा तो प्रयास करना ही होगा। अगर आप किसी व्यक्ति के प्रति मुग्ध महसूस करते हैं तो उस तक अपनी भावनाएं पहुंचाने या उसके समक्ष व्यक्त करने का साहस आज आप नहीं जुटा सकेंगे। ऐसे में आपका मौन बने रहना ही ठीक भी रहेगा। आज आपके प्रेम या दाम्पत्य संबंधों में तनाव भरी उदासीनता और शांति रह सकती है।
लेकिन अगर आप अपने साथी को मनाने का प्रयास करते हैं तो आज आपके संबंध बहुत सुखी और प्रसन्नतापूर्ण हो सकते हैं। नौकरी मिलने से लेकर प्रमोशन मिलने तक की स्थिति आज बन सकती है। आज आपकी पैसों की आवक में सुधार होगा। नौकरी में आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज आप में बहुत उत्साह और प्रसन्नता बनी रहेगी। करियर आज विद्यार्थियों को परीक्षा या प्रतियोगिता में बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। मेहनत ज्यादा करनी होगी, पढ़ाई में मन लगेगा, प्लेसमेंट प्रयास सफल होगा। आप नया घर खरीदने के लिए या कोई नया काम शुरू करने के लिए लोन ले सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया यह लोन आपके लिए ही उपयोगी साबित होगा और यदि आप कोई नया काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको इस दौरान सफलता मिलेगी। इस समय आपके अंदर न चाहते हुए भी निराशावादी सोच पनपती रहेगी, जिससे आपको अकेला रहने की इच्छा होगी। अपने माता पिता के स्वास्थ्य में भी सुधार नजर आएगा, लेकिन घरेलू चीजों पर आपका धन खर्च हो सकता है। आपकी वाणी में आए अचानक इस बदलाव से आपके अपने भी विरोधी बन जाएंगे। प्रेम जीवन में आप दोनों के रिश्ते में तो मजबूती आएगी ही, साथ ही आप दोनों प्रेम विवाह के बारे में भी कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। इसके साथ ही वैवाहिक जातकों को अपने दाम्पत्य जीवन में कुछ चुनौतियों से दो चार होना पड़ सकता है। आप अपने किसी कार्य विशेष को लेकर अत्यधिक सोच विचार कर करते हैं। आपको कुछ नई जिम्मेदारी मिल सकती है जिसका निर्वाह आप पूरी ईमानदारी से करेंगे। इस दौरान आपको अपने इस तनाव को काबू करने की जरूरत होगी, अन्यथा आपको स्वास्थ्य की हानि के साथ साथ खर्चों में वृद्धि जैसी समस्या भी झेलनी पड़ सकती है। आज का दिन आपके लिए कुछ खास परिस्थितियों वाला रह सकता है। जो लोग क्रिएटिव कामों से जुड़े हैं या ऐसी संस्थाओं में काम करते हैं वे काफी अच्छा लाभ कमाने की स्थिति में रहेंगे। कुछ लोगों के लिए अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव करने का अच्छा समय है। आपको अपने साथी से अच्छा समर्थन मिलेगा। निजी जीवन में भी आपको सुकून और खुशियों भरे पल मिलेंगे। नया बिजनेस शुरू करने के लिए अच्छा समय है। डिजाइनिंग के काम वाली फर्म बहुत लाभ कमाएंगी। आपका साथी आपके विचारों से प्यार करता है। रोमांस के मामले में आप क्रिएटिव हो सकते हैं। आप उपचार के लिए योग और रेकी की कोशिश कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र में आपको किसी काम के सिलसिले में यात्रा पर जाना पड़ सकता है और कुछ लोगों के ट्रांसफर ऑर्डर भी आ सकते हैं। शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य बना रहेगा। पारिवारिक सदस्यों के साथ सुंदर भोजन करने तथा आनंद पूर्वक समय व्यतीत करने का योग खड़ा होगा। परिवार के किसी सदस्य का स्वास्थ्य परेशानी का कारण बन सकता है। भूमि व भवन संबंधी बाधा दूर होकर लाभ की स्थिति बनेगी। बेरोजगारी दूर करने के प्रयास सफल होंगे। ऐश्वर्य के साधन जुटेंगे। रोजगार में पदोन्नति के योग हैं। पारिवारिक जीवन में जहां आप आनंद और उत्सव मनाएंगे, वहीं नौकरी व्यवसाय में लाभ से हर्षित रहेंगे। कार्यक्षेत्र में अनुकूलता रहेगी। आप अपने काम से संतुष्टि महसूस करेंगे। उच्च अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। नौकरी में अधिकार बढ़ सकते हैं। व्यवसाय ठीक चलेगा। पुरानी किसी बड़ी समस्या का समाधान सहज ही मिलेगा। लाभ होगा। आपके लिए बस इतनी सलाह है कि वाणी पर संयम रखें। धन प्राप्ति का भी अच्छा योग है।
आर्थिक मामले में भविष्य के लिए अच्छा प्लानिंग कर सकेंगे। परिवार के छोटे सदस्य आज आप पर निर्भर होंगे, जिससे आप एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जैसे महसूस करेंगे। इससे आपको परिवार में आपका स्थान एवं जिम्मेदारियों का एहसास होगा। आप किसी ज्ञानी डॉक्टर या उसी प्रकार के समान ज्ञानी व्यक्ति से मिलोगे जो आपको अपने भ्रामक दुनिया से बाहर आने में मदद करेंगे। यह आपको असली दुनिया से दूर ले जा रहा था। आज आप किसी हैरान कर देने वाली समस्या का सामना करेंगे और उसका हल शांत मन एवं धैर्य से निकालेंगे। इससे आपके प्रियजनों से आपको प्रशंसा एवं सम्मान प्राप्त होगा। आज किसी महत्वपूर्ण समस्या पर आपके प्रिय व्यक्ति द्वारा चर्चा होने की संभावना है। चिंता का विषय होने पर अपना पूरा ध्यान और प्राथमिकता दें। आज आप अपने आप को तरोताजा करने वाले और नई स्फूर्ति प्रदान करने वाली किसी घटना का इंतजार कर सकते हैं। यह या तो अच्छी खबर हो सकती है या फिर को खुश करने वाले होंगे। अपने मिजाज को अच्छा ही रहने दें। आपका विनम्र स्वभाव सराहा जाएगा। कई लोग आपकी खासी तारीफ कर सकते हैं। आर्थिक तौर पर सिर्फ और सिर्फ एक स्रोत से ही लाभ मिलेगा। आज का दिन अपना हुक्म चलाने का या ऐसा काम करने का नहीं है जो परेशानियां खड़ी कर सकता है। काफी वक्त फोन न करके आप अपने प्रिय को तंग करेंगे। आज आपका कोई छुपा विरोधी आपको गलत साबित करने की पुरजोर कोशिश करेगा। आज आपको महत्वपूर्ण मामलों पर ध्यान लगाने की जरूरत है। अगर आप और आपका जीवन साथी खाने पीने पर ज्यादा ध्यान देंगे तो सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है। आज के दिन आपका रुझान आध्यात्मिक कार्यों की तरफ होगा। वहीं ऑफिस में आपको नई नई चुनौतियां मिलेंगी, लेकिन आप अपनी मेहनत से सभी चुनौतियों को पार करने में सफल होंगे और आपका भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा। कपड़ों का व्यापार करने वालों को व्यापार से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है। विद्यार्थी उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए विदेश जाने की योजना बना रहे हैं तो उनकी ये योजना सफल हो सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज बैक पेन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। पारिवारिक वातावरण आनंदित रहेगा। बच्चों के साथ किसी मंदिर में दर्शन के लिए जा सकते हैं। कामकाज के साथ आपकी जिम्मेदारी बढ़ सकती है। दिन भर व्यस्तता भी रहेगी। बिजनेस के कुछ मामले आप समझदारी से निपटा सकते हैं। बहुत हद तक आप सफल रहेंगे। ऑफिस में थोड़ी शांति रहेगी। यात्रा का कोई कार्यक्रम भी बना सकते हैं। परेशानियों से निपटने की प्लानिंग बनेगी। यह दिन आपकी किस्मत को बुलंद करने वाला होगा। आप अपने कामकाज में सफल रह सकते हैं। छुपे हुए दुश्मन आपके बारे में अफवाहें फैलाने के लिए अधीर होंगे। अपनी प्राथमिकताओं को तकदीर के भरोसे न छोड़ें। जीवन साथी के खराब स्वास्थ्य की वजह से आपका कामकाज प्रभावित हो सकता है। मन की परेशानी के कई सारे कारण हो सकते हैं। निजी जीवन से जुड़ी चिंताएं भी उसमें शामिल हैं। हित शत्रु आपका अहित न करें, इसका ध्यान रखें। आज आपका दिन बढ़िया रहेगा। सभी काम में आपको सफलता हासिल हो सकती है। आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आप किसी समारोह में जाने की योजना बना सकते हैं। साथ ही वहां पर आपकी किसी बचपन के मित्र से मुलाकात हो सकती है। जीवन साथी आपकी ईमानदारी से प्रभावित हो सकते हैं। कुछ नए अनुभवों के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। इस राशि के छात्रों का ध्यान पढ़ाई लिखाई पर केंद्रित रहेगा।
माता पिता की सलाह आपके लिए लाभदायक हो सकती है। हरा रुमाल साथ रखें, दिन बहुत अच्छा बीतेगा। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना mesh rashi वालों का 18 और 19 फरवरी 2021 का दैनिक राशिफल। दोस्तों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारे इस Astrology और Vastu Gyan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले। धन्यवाद।